हेलो मेरे प्यारे साथियों, आज आप सभी को विज्ञान का एक प्रकार का वायरल प्रश्न आप सभी को बताएंगे 2025 में, ठीक है। जितने भी छात्र बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं उन सभी के लिए ये पेपर सबसे इम्पोर्टेंट साबित होने वाला है। तो आप इस वीडियो को एक सेकंड के लिए स्किप मत कीजिएगा। देखिए, आप सभी को बता दें कि आपके लिए जितने भी वायरल पेपर 2025 के लिए करा रहे हैं, इन सभी पेपरों का जितने भी क्वेश्चन आपको बताएंगे, एक पतली सी कॉपी बना के उस कॉपी पे आप सभी प्रश्नों को एक जगह नोट करें कीजिए और यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये आपके सामने पेपर है, सेम टू सेम इसी प्रकार का पेपर आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में मिलेगा। एकदम ये रियल पेपर है, आप इसको फेक मत समझिएगा, एकदम एकदम रियल पेपर इसी प्रकार से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आता है। ये आपका विज्ञान का पेपर आज आप सभी को हल कराने वाले हैं, ठीक है। देखिए, जब आपके सामने इस प्रकार से जब पेपर मिलेगा ना, तो आपको क्या होगा, यहाँ पे लिखा रहेगा समय, जो आपका समय रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलता है। और यहाँ पे जो पूर्णांक रहेगा टोटल सत्तर नंबर का आपका पूर्णांक होने वाला है, ठीक। यहाँ पे कुछ इसके निर्देश दिए रहते हैं, इस निर्देश को आप सभी को बता देते हैं। पहले बताने से पहले यहाँ पे नोट लिखा है, इस नोट को बताते हैं कि प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट होता है, परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया जाता है कि परीक्षार्थी इस प्रश्न पत्र को समय पढ़ना रहता है। यहाँ पे देखिए, निर्देश फर्स्ट आपका है कि प्रश्न पत्र दो खंडों में विभाजित होगा, खंड अ और खंड ब। देखिए, खंड अ में होगा बीस बहुविकल्पी प्रश्न आपके रहेंगे और खंड ब में जो होता है पचास नंबर का वर्णात्मक प्रश्न रहता है। टोटल मिला के आपको सत्तर नंबर का प्रश्न ये बनता है, ठीक है। देखिए, यहाँ पे अब खंड खंड अ तथा खंड ब तीन भाग उपभागों में, जैसे फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड में विभाजित होता है। तीसरा है कि प्रश्न पत्र के खंड अ में बहुविकल्प बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, जिनमें सही विकल्प का चुनाव कर ओ एम आर सीट, ये ओ एम आर सीट आपके बोर्ड के एग्जाम में मिलेगा, उस पर आपको क्या करना रहता है, नीला पेन या काला बॉल पॉइंट से आपको भरना रहता है, ठीक है। ओ एम आर उत्तर पत्र पर उत्तर देने के पश्चात उसे आपको काटना नहीं रहता है, न उस पर इरेजर का प्रयोग, न वाइटनर का प्रयोग, इन सब का प्रयोग आपको कदापि नहीं करना रहता है। आपका अगला दिया है कि खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का रहता है, ठीक है। अब अगला देखिए, खंड ब में वर्णात्मक प्रश्न है। अगला, प्रत्येक प्रश्न के प्रमुख उनके अंक निर्धारित किए रहते हैं, यानी कौन सा प्रश्न कितने नंबर का रहेगा सामने लिखा रहता है। खंड ब के प्रत्येक उपभाग के सभी प्रश्न एक साथ करना आवश्यक है। प्रत्येक उपभाग नए पृष्ठ से प्रारंभ किया जाए, सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। ये कुछ आपके सामान्य निर्देश थे जो आपको जब प्रश्न पत्र मिलेगा तो उसके सामने इसी प्रकार से लिखा होगा, ठीक है।
अब देखिए यहाँ से आपके प्रश्न प्रारंभ होते हैं। खंड अ है जिसमें उपखंड क है, इसमें आपके भौतिक विज्ञान के प्रश्न रहेंगे। कितना रहेंगे? भौतिक विज्ञान के उपखंड क जो है इसमें भौतिक विज्ञान के प्रश्न है। आपके सामने देखिए पहला प्रश्न क्या है कि किसी अवतल दर्पण, यहाँ ध्यान दीजिए क्या है, अवतल दर्पण द्वारा वस्तु के आकार के बराबर वास्तविक उल्टा प्रतिबिंब बनता है, वस्तु की स्थिति होगी। देखिए इसका क्या है कि जितना बड़ा वस्तु रखा जा रहा है उसी के आकार के बराबर आपका प्रतिबिंब बनना बन रहा है, तो वस्तु को कहाँ पे रखा जाएगा? तो ऑप्शन है फोकस पे रखेंगे, फोकस और वक्रता केंद्र के बीच रखते हैं, वक्रता केंद्र पर या वक्रता केंद्र से आगे रखते हैं। देखिए ये आपका जैसे क्या है आपका अवतल दर्पण, एक बना के बता दे रहे हैं जिससे आप कंफ्यूजन ना हो। ये है आपका, ये होता ध्रुव, ये होता फोकस, ये होता है वक्रता केंद्र। जब वस्तु को वक्रता केंद्र के ऊपर रखते हैं तो मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश किरण होता है, मुख्य फोकस से होकर इस तरह जाता है, ठीक है, ऐसे जाता है परावर्तन के बाद। दूसरा क्या होता है, इससे गुजारिएगा और इसको इस प्रकार से गुजारिएगा कि यहाँ पे देखिए ये थोड़ा सा गलती बन गया है, यहाँ पे प्रतिबिंब बनेगा, कहाँ पे बनेगा ये, यहाँ पे उल्टा बनता है। इसलिए कि जितना बड़ा वस्तु रखा जाता है उतना ही बड़ा आपका प्रतिबिंब बनता है। जब इसे आप स्केल के द्वारा बनाएंगे एकदम स्पष्ट रूप से स्पष्ट बनता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा, वक्रता केंद्र पर, ठीक है। तो वस्तु के आकार के बराबर वास्तविक उल्टा प्रतिबिंब बनता है, तो वस्तु किस स्थिति पर रखा जाता है, वक्रता केंद्र पर रखते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। दूसरा प्रश्न देखिए, श्वेत प्रकाश की किरण के प्रिज्म से गुजरने पर किस रंग के लिए न्यूनतम विचलन होता है? तो इसमें बताना है कि न्यूनतम विचलन किसमें होता है। तो देखिए एक चीज़ आपको बताए होंगे, एक बताए होंगे आपका विचलन, ठीक है। देखिए एक बार फिर बता दे रहे हैं, विचलन एक होता है प्रकीर्णन, प्रकीर्णन ये बार बार सवाल पूछता है आपके बोर्ड के एग्जाम में, प्रकीर्णन हो गया। फिर इसके बाद हो गया अपवर्तनांक, अपवर्तनांक ना, ठीक है। इसमें देखिए आप एक साइड लिख लीजिए कम और फिर लिख लीजिए अधिक किसका होता है। यहाँ पे देखिए कम जो होता है लाल रंग का होता है, किसका कम होता है, लाल, लाल। यानी देखिए विचलन भी लाल रंग का कम होता है, प्रकीर्णन भी, अपवर्तनांक भी, ये तीनों क्या होता है लाल रंग का कम होता है। जबकि अधिक किसका होता है, तो बैगनी का अधिक होता है, बैगनी, ठीक है, बैगनी, बैगनी। यानी विचलन बैगनी रंग का अधिक, प्रकीर्णन भी बैगनी रंग का अधिक, अपवर्तनांक भी बैगनी रंग का अधिक होता है। जबकि कम किसका होता है, लाल रंग का। यहाँ पे न्यूनतम विचलन पूछा है तो न्यूनतम विचलन किसका होगा, तो लाल रंग का। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तीसरा देखिए कि एक अवतल लेंस प्रयोग में आता है, यानी एक अवतल लेंस का प्रयोग कहाँ पे करते हैं? ऑप्शन है आवर्धन लेंस के रूप में करते हैं, कार के पीछे की ओर की वस्तु को देखने के लिए करते हैं, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए चश्मों में होता है या साधारण कैमरों में होता है। तो देखिए एक अवतल लेंस का प्रयोग जो होता है निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, आँख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है, यानी जब आँख में प्रकाश प्रवेश करता है तो उसको नियंत्रित कौन करता है? ऑप्शन है पक्ष्माभी सिलरी मांसपेशियां होता है, नेत्र लेंस होता है, पुतली होता है या कार्निया होता है। ठीक है, तो आँख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को जो नियंत्रित करता है वो होता है आपका पुतली। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए पांचवा नंबर का, कि विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति का सही सूत्र आपको बताना है। देखिए आपको विद्युत सूत्र का सभी फार्मूला एक जगह बता देते हैं। पी इक्वल टू होता है वी आई, या आई स्क्वायर आर होता है, या वी स्क्वायर बाई आर होता है। तो इसमें से देखिए कौन सा फार्मूला आपको इसमें नजर आ रहा था। देखिए आई स्क्वायर आर नजर आ रहा था। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि विद्युत शक्ति का सही सूत्र क्या होता है, P equal to I square R होता है। अगला प्रश्न देखिए छठा नंबर का, कि किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र होता है तो क्या होगा, शून्य होगा, सभी बिंदु पर समान होता है, इसकी सिरों की ओर जाने पर घटता है, इसके सिरों की ओर जाने पर बढ़ता है। ठीक है, देखिए किसी विद्युत धारावाही सीधी परिनालिका, परिनालिका का मतलब ये होता है, देखिए आपको बता देते हैं चित्र के माध्यम से जिससे आप स्पष्ट रहे आपके लिए। देखिए इस पर जब एक ले लेते हैं, इस पर आप वायर जोड़ के बैटरी से जोड़ देंगे इस तरह ना, तो क्या होता है, इसे परिनालिका बोला जाता है। तो इस पे क्या रहे कि चुंबकीय क्षेत्र इसके भीतर क्या होता है, तो इसके भीतर जो चुंबकीय क्षेत्र होता है एक समान होता है, तो सभी बिंदु पर क्या होता है, समान होता है। तो परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र जो होता है एक समान होता है, तो इसको याद रखिएगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। सातवां नंबर देखिए, भारत में एसी आपूर्ति होती है, यानी कि जो आपके घर में बिजली आती है उसकी आवृत्ति कितनी होती है, तो उसकी आवृत्ति याद रखिएगा पचास हर्ट्स होता है। कितना होता है, पचास हर्ट्स होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ अब आपके सामने अगला उपखंड आ गया जिसमें आपको रसायन विज्ञान के प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे ही पेपर आपको बता रहे हैं सेम टू सेम इसी प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, देखिए आठवां नंबर का क्या है, आर्सेनिक तत्व है। यहाँ पे बताना है कि आर्सेनिक है क्या, धातु है, उपधातु है, उपधातु है या निष्क्रिय है। यहाँ पे याद रखिएगा आर्सेनिक जो होता है एक उपधातु के अंतर्गत आता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका अगला नौवां नंबर का सवाल है, निम्नलिखित में से प्रोपेन है। आपको प्रोपेन बताना, ये चार ऑप्शन है। इसको बताने से पहले आपको एक चीज़ बताते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिए। मेथेन, पहले मेथेन के बारे में समझिए, फिर एथेन के बारे में समझिए, फिर प्रोपेन के बारे में समझिए, फिर ब्यूटेन के बारे में समझिए, ठीक है, पेंटेन के बारे में समझिए। देखिए यहाँ पे मेथेन में कार्बन की संख्या देखिए एक, एथेन में कितना होता है दो, प्रोपेन में तीन, ब्यूटेन में चार और पेंटेन में पाँच कार्बन होता है। अब देखिए आपसे प्रोपेन के बारे में पूछा है जिसमें तीन कार्बन होगा, वही वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ऑप्शन देखिए यहाँ पे एक दो तीन, देखिए इसमें तीन कार्बन है ना, देखिए एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, तीन कार्बन, तो इसका मतलब इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही होगा। इसके अलावा दूसरे ऑप्शन को देख लीजिए, एक दो तीन चार, जब चार कार्बन है तो ये वाला ऑप्शन नहीं होगा। एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन तो ये भी ऑप्शन सही नहीं होगा। जबकि एक दो तीन चार, ये दो यहाँ पे लिखा है तो पाँच कार्बन है तो ये भी ऑप्शन सही नहीं होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका, पहले वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित अभिक्रिया किस प्रकार की है। ऑप्शन है संयोजन अभिक्रिया है, द्विविस्थापन अभिक्रिया है, वियोजन अभिक्रिया है या इसके अलावा विस्थापन अभिक्रिया है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कि अभिक्रिया किस प्रकार की है। तो एल्युमिनियम देखिए यहाँ से क्या कर रहा है कि आयरन को एफ ई को विस्थापित करके उसका स्थान ग्रहण कर ले रहा है। तो यहाँ पे बन रहा है A L two O three, यानी ए एल जो एल्युमिनियम हुआ एफ ई को इसके स्थान से हटाया है यानी विस्थापित किया है, तो कौन सा अभिक्रिया होगा, विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी में दाहिनी ओर बढ़ने पर क्या होता है, यानी कि जब आप आवर्त सारणी में दाहिने साइड बढ़ते हैं तो क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए जब दाहिने साइड आप बढ़ते हैं तो परमाणु त्रिज्या, धात्विक प्रतिकृति दोनों क्या होता है, घटता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कॉलम ए में दिए गए रासायनिक पदार्थों को सुमेलन कॉलम बी में दिए गए कीजिए। अब यहाँ पे आपको मिलान करना है। देखिए यहाँ पे दिया है acetic acid, ethanol, caustic soda और अपमार्जक दिया है। इसमें से कौन सा आपका ऑप्शन सही होगा वही बताना है। ठीक है, देखिए एसिटिक एसिड का जो प्रयोग करते हैं सिरका के रूप में करते थे, इसका मिलान तो इसमें हो जाएगा। फिर इसके बाद एथेनॉल का प्रयोग किसमें करते हैं, तो विकृति, विकृति का रूप में करते हैं। इसके अलावा कास्टिक सोडा का उपयोग साबुन के निर्माण में, अपमार्जक का उपयोग कपड़े साफ करने में होता है। तो इस प्रकार से आप मिलान कीजिए। तो पहले का कौन सा है, तीसरा है, तो पहले का तीसरा देखिए है कहाँ पे, तो यहाँ पे पहले का तीसरा यहाँ पे है, तो ये वाला ऑप्शन तो नहीं होगा। इसी तरह आपका और बी का सेकंड है, बी का सेकंड देखिए कहाँ कहाँ पे, तो इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं, कौन सा सही है? डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑप्शन को देख लीजिए, डी वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। तेरह नंबर का सवाल देखिए, 25 सेंटीग्रेड ताप पर शुद्ध जल का पीएच मान होता है, यानी 25 सेंटीग्रेड ताप पर शुद्ध जल का पीएच मान आपसे पूछेगा तो शुद्ध जल का पीएच मान हमेशा याद रखिए कितना होता है? शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। अब देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है उपखंड ग, जहाँ पे आपके जीव विज्ञान के प्रश्न पूछे गए हैं, जीव विज्ञान के, ठीक है। इसीलिए ये तीन भागों में बटा होता है, उपखंड क, उपखंड ख, उपखंड ग। अब देखिए चौदह नंबर का सवाल जो है, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम के दौरान क्या नहीं संश्लेषित होता है? जब प्रकाश संश्लेषण होता है तो उस समय आपका कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, जल बनता है, ग्लूकोज बनता है, लेकिन आपका ऑक्सीजन का निर्माण नहीं होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम के दौरान क्या नहीं संश्लेषित होता है, तो आपका ऑक्सीजन जो होता है संश्लेषित नहीं होता है। अगला देखिए पंद्रह नंबर का, पित्त का संश्लेषण होता है, यानी पित्त का संश्लेषण कहाँ पे होता है ये बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया पित्ताशय में, वृक्क में, यकृत में या आमाशय में। पित्त का संश्लेषण यकृत में होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा। अगला देखिए सोलह नंबर का, मानव हृदय में कोष्ठकों की संख्या होती है। जो मानव का हृदय होता है उसमें कोष्ठकों की संख्या कितना होता है? तो उसमें कोष्ठकों की जो संख्या होती है चार होती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा कि मानव हृदय में कोष्ठकों की संख्या कितना होता है? चार होता है। अगला देखिए, पुनरुद्भवन होता है, यानी पुनरुद्भवन किसमें होता है? प्लेनेरिया में होता है, लेकिन हाइड्रा में नहीं होता है, ये सही होगा। हाइड्रा में लेकिन प्लेनेरिया में नहीं, पैरामीशियम में लेकिन हाइड्रा में नहीं, हाइड्रा और प्लेनेरिया दोनों में। देखिए पुनरुद्भवन की जो प्रक्रिया होती है हाइड्रा और प्लेनेरिया दोनों में होता है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का, पत्तियों द्वारा कायिक प्रजनन होता है, तो कायिक प्रजनन किसमें होता है तो आपको बताना है। तो देखिए ऑप्शन दिया है ब्रायोफिलम अजूबा में, आलू में, चने में या गुलाब में। तो देखिए पत्तियों द्वारा जो कायिक प्रजनन होता है आपको ब्रायोफिलम अजूबा में होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा। अगला देखिए उन्नीस नंबर का, डार्विन प्रसिद्ध है, तो आपको बताना है कि डार्विन किसके लिए प्रसिद्ध है। तो डार्विन जो वैज्ञानिक थे ये आपके प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत हेतु प्रसिद्ध है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। अगला प्रश्न देखिए बीसवां नंबर का, यहाँ पे देखिए बीसवां नंबर का आपका क्या है कि किस देश को पवनों का देश कहा जाता है? पवनों का देश किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है डेनमार्क को। डेनमार्क जो है उसको पवनों का देश कहा जाता है, ठीक है।
देखिए अब यहाँ से प्रारंभ होता है खंड ब, जिसमें वर्णनात्मक प्रश्न है। उपखंड का, इसमें भौतिक विज्ञान के सभी प्रश्न पूछे गए हैं। अब देखिए यहाँ पे आप सभी को प्रश्न बता देते हैं, आप इन प्रश्नों को देख के यह अनुमान लगा सकते हैं कि 2025 में किस प्रकार के प्रश्न आपके देखने के लिए मिलेगा। आपको मैक्सिमम सवाल जो प्रश्न कराएंगे, जो पेपर कराएंगे, इन्हीं पेपरों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। देखिए इक्कीस नंबर का है कि एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 40 सेंटीमीटर, इसके सामने एक वस्तु 15 सेंटीमीटर दूरी पर रखी गई है, प्रतिबिंब की स्थिति बताइए, इसका किरण आरेख भी बनाइए, चार नंबर का है। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न देखिए, प्रतिबिंबों के बनने को दर्शाने के किरण आरेख बनाइए। देखिए इस प्रकार से आपको प्रश्न पूछता है, वस्तु अभिसारी लेंस के सा, सामने फोकस एफ और प्रकाशिक केंद्र ओ के बीच रखी होगा तो इसका प्रतिबिंब आपको बनाना है। इसके साथ में वस्तु फोकस एफ और फोकस दूरी दुगुनी दूरी टू एफ के बीच रखी हो तो इसका प्रतिबिंब आपको बनाना है। देखिए चार नंबर के ये भी प्रश्न आपसे पूछा गया है। देखिए अगला देखिए, नीचे दिए गए परिपथ चित्र में दस ओम, चालीस ओम, तीस ओम, बीस ओम, साठ ओम के पांच प्रतिरोध एक बारह वोल्ट की बैटरी से दिखाए अनुसार जुड़े हैं, गणना कीजिए। ये टोटल चार नंबर का प्रश्न है। देखिए किस प्रकार से आपके प्रश्न पूछ पूछा जाएगा बोर्ड के एग्जाम में। परिपथ में कुल प्रतिरोध आपको ज्ञात करना रहेगा, इसके साथ में परिपथ में प्रवाहित संपूर्ण धारा आपको ज्ञात करना ही है। आपके सामने चित्र है, इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में सवाल पूछा जाता है। अगला सवाल देखिए, विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं? किसी परिपथ में उत्पन्न प्रेरित धारा का मान किन किन बातों पर निर्भर करता है? प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त नियम का नाम तथा नियम लिखिए। दैनिक जीवन में इस घटना का व्यवहारिक अनुप्रयोग बताइए। यह टोटल छः नंबर का रहेगा या अथवा में। विद्युत जनित्र का नामांकित परिपथ चित्र बनाइए और इसके सिद्धांत को कार्यविधि व्याख्या कीजिए, छः नंबर का। तो दोनों प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का बोर्ड के एग्जाम में आपको आंसर देना रहता है। ठीक है, देखिए अब यहाँ से प्रारंभ होता है उपखंड ख। अब देखिए उपखंड ख में जिसमें रासायनिक विज्ञान के सभी दीर्घोत्तरी प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए किस प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। पच्चीसवां नंबर, निम्नलिखित के यौगिक के आईयूपीएसी नाम आपको लिखना रहता है। चार प्रश्न रहेंगे, टोटल चार नंबर का प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। देखिए नियोपेंटेन, द्वितीयक butyl alcohol, trichloroacetic acid, एसिटी एसिटिलीन, इन सब का आईयूपीएसी नाम लिखना रहता है। ठीक है, अब देखिए आपका अगला सवाल किस प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में सवाल देखने के लिए मिलेगा। आधुनिक आवर्त सारणी में कुल कितने वर्ग तथा आवर्त है? इसके साथ में आपको इस आवर्त सारणी में क्षारीय धातुओं को तथा निष्क्रिय तत्वों को किन किन वर्गों में रखा गया है, टोटल चार नंबर का प्रश्न रहेगा। इसके अलावा देखिए क्या होता है जब केवल संतुलित रासायनिक समीकरण आपको लिखना रहता है, टोटल छः नंबर का प्रश्न रहेगा ये। देखिए पहला है कि चूने के पानी में देर तक सी ओ टू गैस प्रवाहित की जाए, ठीक है। अगला है शुष्क चूने की अभिक्रिया शुष्क सी एल टू गैस से कराई जाए, केवल आपको समीकरण बना के छोड़ना है, ठीक है, केवल समीकरण लिखना है। जिप्सम को गर्म करने पर क्या होता है, इसके अलावा सोडियम धातु की जल से अभिक्रिया कराई जाती है तो क्या होता है। देखिए इसके अलावा आपको अथवा में भी दिया है, अथवा में क्या दिया है, निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना रहता है, यह भी आपका टोटल छः नंबर का प्रश्न रहता है। पहला है कि भर्जन पर टिप्पणी लिखिए, उभय अपघटन क्या होता है, संक्षारण क्या होता है, टोटल छः नंबर का रहता है अथवा में। देखिए जिस प्रकार के आपको प्रश्न बता रहे हैं सभी प्रश्न आपको बोर्ड के एग्जाम में इसी तरह देखने के लिए मिलेगा, तो इस प्रश्न का संपूर्ण हल आप जरूर देखिए। उपखंड ग, उपखंड ग में क्या है कि जीव विज्ञान के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। देखिए किस प्रकार से प्रश्न आपका आने वाला है, नाभिकीय तथा समुद्री ऊर्जा पर टिप्पणी लिखना है, टोटल चार नंबर का। समजात तथा समवृत्ति अंगों को समझाइए, टोटल चार नंबर का। प्रकाश संश्लेषण का एक विवरण दीजिए, टोटल चार नंबर का प्रश्न रहेगा। इसके अलावा मानव के मादा जनन तंत्र का वर्णन करना है, टोटल छः नंबर का। अथवा में प्राकृतिक संसाधनों के संपोषित प्रबंध पर एक निबंध लिखना रहता है, टोटल छः नंबर का। तो इस प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में टोटल सत्तर नंबर का प्रश्न आपको बनता है। तो जितने भी प्रश्न आपको दिखाएं एक जगह इसको नोट कीजिए और सभी प्रश्नों का तैयार जरूर करके 2025 का बोर्ड का एग्ज़ाम देने चले जाइएगा। सभी क्वेश्चन आपको same to same as to as देखने के लिए मिलता है, तो आप सभी प्रश्नों को ज़रूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।